नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक फिल्म के बारे में, नाम है Apurva और ये फिल्म सीधे OTT पर रिलीज हुई है, Disney-plus-Hotstar पे आई है। इसके डायरेक्टर हैं निखिल नागेश भट्ट। दोस्तों, आज है भाई दूज का त्योहार और सबसे पहले आप लोगों को भाई दूज की ढेर सारी शुभकामनाएं। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले एक अपील आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज़ और मूवीज़ के रिव्यू के साथ-साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। शुरुआत करेंगे स्टोरी लाइन से और ये फिल्म है Apurva की। ये फिल्म है Apurva के बारे में। Apurva एक मेडिकल स्टूडेंट है और उसकी शादी तय हो चुकी है एक बैंक कर्मी के साथ। और एक दिन उसके मंगेतर का बर्थडे होता है, वो उसको एक सरप्राइज देना चाहती है। घर से बस पकड़ के वो मंगेतर के पास जाने के लिए निकलती है, लेकिन रास्ते में ही कुछ लुटेरे बस पर हमला कर देते हैं और उसके बाद जो कुछ भी होता है वो Apurva को ताउम्र याद रहने वाला है। और दोस्तों, ये जो कहानी है ये अच्छी है और अच्छे से प्रेजेंट भी की गई है। ये कहानी है सर्वाइवल की। Apurva किस तरह से सर्वाइवल के लिए स्ट्रगल करती है और उसका जो स्ट्रगल है वो देखना हमको अच्छा लगता है, वो हमको इंगेज भी रखता है और थ्रिल भी करता है। जिस तरह से यहाँ चेन ऑफ इवेंट्स रखे गए हैं और एक हाइड एंड सीक जैसी जो घटना हो रही है वो सब देख करके हमको मज़ा आता है। इस फिल्म की शुरुआत बहुत ही अच्छे ढंग से, बहुत ही दमदार ढंग से होती है और जिस तरह से कुछ अतरंगी कैरेक्टर्स हमारे सामने आते हैं वो देखना काफ़ी अच्छा लगता है। फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी दमदार है, लेकिन सेकेंड हाफ में फिल्म थोड़ी सी कमज़ोर पड़ जाती है। क्रिस्प थोड़ा सा हमको कम लगता है, कुछ घटनाएं ऐसे लग रही हैं जैसे बहुत साधारण तरीके से पेश कर दी गई हो। तो फर्स्ट हाफ में जो ये बिल्ड किया गया था कहानी को, जो थ्रिल एक बिल्ड किया गया था, सेकेंड हाफ में लगता है कि उसको अच्छे से कैरी नहीं किया गया है। लेकिन ओवरऑल देखें तो ये फिल्म एक इंटरेस्टिंग फिल्म है और जिस तरह की चीज़ें हो रही हैं, जिस तरह से कुछ क्राइम हो रहा है, तो वो सब देख करके हम इंगेज भी रहते हैं। हम ये भी सोचते रहते हैं कि Apurva अब क्या करेगी और ये भी सोचते हैं कि Apurva के साथ अब क्या होगा।
और कुछ घटनाएं ऐसी हैं ज़रूर जो हमको सरप्राइज भी करती हैं। तो ये फिल्म एक अच्छी फिल्म कही जाएगी, देख करके मज़ा आएगा। अगर सेकेंड हाफ को थोड़ा सा मजबूत बनाते और थोड़ा सा टाइम लेकर के और बिल्ड करते तो ये एक बहुत ही बेहतरीन फिल्म हो सकती थी, लेकिन अभी भी एक अच्छी फिल्म ज़रूर ये है। और यहाँ Apurva की भूमिका में है Tara Sutaria और इन्होंने इस किरदार में अपने टैलेंट को साबित किया है। उन्होंने बताया है कि वो एक अच्छी अभिनेत्री हैं। Rajpal Yadav यहाँ हैं और Rajpal Yadav एक अलग तरह की भूमिका में ही हमको दिखे हैं और बहुत दमदार तरीके से दिखे हैं। इसके अलावा Abhishek Banerjee हैं और Abhishek Banerjee चाहे जिस रोल में भी हों, अच्छे तो वो लगते ही हैं। तकनीकी तौर पे ये जो फिल्म है वो अच्छी है और ख़ास करके जो एक सुनसान गांव का सेटअप यहाँ तैयार किया गया है, एक एनवायरनमेंट जो यहाँ तैयार किया गया है वो अच्छा है। तो ये फिल्म है दोस्तों करीब डेढ़ घंटे की। वैसे तो साफ़ सुथरी फिल्म है, लेकिन कुछ डायलॉग्स और कुछ रेफरेंसेज ऐसे हैं जो फैमिली के साथ नहीं देखे जा सकते। और दोस्तों ये फिल्म मुझे तो अच्छी लगी है, मेरी रेटिंग है पाँच में से तीन की। तो दोस्तों आज इतनी ही बात। आपको ये Review कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा और आपने अगर ये फिल्म देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।